तो नो पर में पर्स टाइम इंफ्य चलोगे हम चार बर बेंडेज कर गा है लॉंग जंप लास्ट टाइम में हुआ आट फिट भी नहीं फांद पारे थे दो टाइम में पहली बार में आपने च्टाइम में 244 में इस अच्छा थोड़ा ज्यादा है टेंपरेचर ज्यादा उ एक पैर्मे ने दोनों पैर में हो गया फिर वहाँ पर क्या अधिकारी कोई मदद कर रहे थे आपकी अधिकारी आपको बेंडेज लगवा देगे चांस में तो मदद नहीं न करेंगे । क्या लग रहा था अंदर कैसा म साष चल रहा है। भी आपने जीत पा जो है पहली बार में आपने इस बार क्या लग रहा है कितने मिनट आपने दौर निकला साड़े छे में कितना मिनट रहा आपका नहीं बताया गया है काफी दर्द हो रही है ना क्या लगता है अब जो कंदे पर रिष्टार लगेगी तो कैसे सेवा कड़िएगा अंदर से अभी घड़वाले को सबसे पहले किसे फौन कड़िएगा पहले तो मापापा को बहुत खुसी है कहा तक पढ़ाई कड़िया आपने विकौम ओनर्स की ह देखे बाई साब संभू गंज बाका से हैं और इनके पाउ में चोटे आई है इसके बाद भी इन्होंने हार नहीं मानी है अब जीत जो है दर्द कर ली है देखना होगा 223 दरोगा का जब फाइनल रिजल्ट जारी होता है इनका सेलेक्शन हो पाता है बड़ाल जो तस्वी जा रहे हैं उनको कुछ बताना चाहिएगा कि क्या कमी है किस तरीके से सोच समझ कर जाएं थूप थोड़ा ज्यादा है तेंपरेचर ज्यादा उसकी करम पैर त्थीवता होगा तो थोड़ा रखना है जून रहेगा तो भी जाएगा हो जाएगा और लॉंग जम्प हाइस यह दोनों पैर में हो गया फिर वहाँ पर क्या अधिकारी कोई मदद कर रहे थे आपको बेंडेज लगवा देंगे चांस में तो मदद नहीं न करेंगा नहीं वह मदद के लिए आए होंगे ना कि हाँ चलिए मेडिकल करवा देते में कॉप्रेट कर रहे हैं देखिए जीत दर्ज कर ली है अभी पानी पी रहे हैं और और भी अप्यरती हैं लगातार यहां पर बैठे हुए हैं अपनी बारी का इंतिजार कर रहे हैं घड़वाले लोग भी आए हुए हैं बाका के संभू गंसे हैं और इनके पिता किसान है इन्होंने दोर निकाल ली है अब अगली तयारी में जूट जाएंगे हम इनसे आपको लगातार मिलाएंगे बनेड़े लाइब यार के साथ बहुत बहुत धन्यवाद लाइब भी हाग यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें